हेलो पीपल, होप योला डूइंग वेल, आज हम लोग बात करेंगे section 129 CRPC के बारे में section 129 CRPC हमें कहता है dispersal of assembly by use of civil force अगर कोई बहुत सारे लोग इखटा हो गए हैं और उनको disperse करना जरूरी है, अलग अलग करना जरूरी है, उस assembly को खतम करना जरूरी है तो civil force की मदद से उसको हम कर सकते हैं, वो civil force की मदद से कैसे करेंगे, क्या procedure है, वही section 129 में बताया गया है authority पहले सबसे पहले कौन competent है, command देने के लिए, तो कोई भी executive magistrate अगर है, तो वो कर सकते हैं कोई officer in charge है, police station का SHO या अगर है तो कर सकता है, और कोई भी police officer लेकिन वो sub inspector के rank से नीचे का नहीं होना चाहिए, तो यह order कर सकते हैं assembly को disperse करने के लिए, अब order अगर एक बार कर दिया, और अगर अब वो order नहीं मान रही, वो assembly जो है, वो order नहीं मान रही है तो पहले सबसे पहले क्या, तीन लोग हैं, जो order कर सकते हैं, command दे सकते हैं, executive magistrate, SHO और कोई भी police officer दे सकता है, लेकिन वो sub inspector के rank से बिलो नहीं होना चाहिए अब अगर वो assembly जो है, वो उनके order को नहीं मान रहे है, so upon non compliance of order to disperse, aforesaid authority, aforesaid मतलब या उपर जो authority बताई गई है, may proceed to disperse the assembly by civil force तो अब वो civil force use करके, उस assembly को disperse करेंगी, और अगर जरुवत पड़ेगी, तो arrest भी करेंगी, और confine करेंगी किसी जो person को, get him so arrested, और या फिर order कर देंगी, कि भाई, इनको arrest किया जाए, या confine किया जाए, तो फिर से एक बार देख लेते हैं, कौन से authority competent है, command देने के लिए, अगर disperse करना है, assembly को तो, तो पहले सचीदी सीदे, executive magistrate, officer in charge of police station, और कोई भी police officer, लेकिन सब inspector की rank से नीचे का नहीं होना चाहिए, तो ये सबसे पहले कहेंगे, कि भाई, आप जो अपनी assembly को disperse करें, अब अगर ये लोग बात नहीं मानते हैं, तो वो force use कर सकते हैं, civil force use कर करने के बात भी नहीं मान रहे हैं, तो फिर आप जो है, वो arrest करो या confine करो, या फिर order दो arrest या confine करने के लिए, तो यही बताता है section 129, next video में हम लोग बात करेंगे section 130 के बारे में, अगर कोई problem है, तो please let me know in the comment section, और अगर आप लोग इस topic पे वीडियो देखना चाहते हैं, तो वो भी प्लीज में चे ज़रूर बताएगा, thank you so much